Welcome everyone to this brand new video right here और आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि क्या आपको college degree चाहिए अगर आपको एक full stack web developer बनना है तो तो बहुत सारे लोग एक question पूछते हैं कि sir हमारे पास college के degree नहीं है तो क्या हमें company job नहीं देगी या फिर हम पहले web development सीखने से पहले क्या college जाएं कोई degree लें उसके बाद हमें jobs मिलेगी तो आपके ये सारे questions आज इसमें मैं cover करने वाला हूँ और आपके जो notifications है वो आप turn on कर लीजिए ताकि आप कोई भी video को miss ना करें ओके तो सबसे पहले हम समझते है कि full stack development होता क्या है तो full stack development की अगर बात आती है तो full stack developer वो होता है especially full stack web developer वो होता है जिसे front end and back end दोनों का knowledge होता है ठीक है तो front end की अगर बात हम करें तो front end में आपकी जो languages होती है वो होता है HTML, CSS and JavaScript इसके बाद आपके frameworks होते है for example bootstrap और JavaScript के बहुत सारे frameworks है बड़ जो popular है, वो है, react है, angular है, view है तो ये सारी चीज़े अगर आपको आती है तो एक आप front end developer होते हो अब अगर back end की बात करें तो back end में बहुत सारी languages है जैसे Python हो गई है, Node हो गई है PHP हो गई है, तो इन में से कोई भी एक language आपको आनी चाहिए और उसके बाद बहुत सारे databases होते है ठीक है, तो उसमें से आपको कोई एक database आना चाहिए, for example SQL तो अगर आपको ये back end की चीज़ें और जो मैंने front end की चीज़ें बताई है अगर वो आपको आती है, तो आप एक full stack developer होते हो, अब सबसे बड़ा question ये आता है कि ये सारी चीज़ें सीखने के लिए, हमें college जाना पड़ेगा क्या, तो उसका सीधा सा answer है कि अगर आप ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हो तो आपको college जाने की जरुवत नहीं है अगर आप college नहीं भी जाते हो तो भी आप full stack developer बन जाते हो और अगर आप college जाते भी हो आप degree कर भी लेते हो तो आपके college में full stack development का syllabus नहीं होता है तो आपको या तो फिर companies में या फिर किसी courses से या फिर YouTube से कहीं ने कहीं online आपको सीखना पड़ेगा तो आप ये मत सोचीगा कि हम college जाएंगे तो हम एक full stack developer बन जाएंगे college से कोई भी इंसान full stack developer नहीं बनता है उसको खुद सीखना पड़ता है training लेनी पड़ती है और भी दूसरे तरीके से उसे सीखना पड़ता है तो सिर्फ full stack development सीखने के लिए अगर आप college जाएंग कर रहे हो तो I will not suggest you to join college for that क्योंकि that is not required आप यूं भी full stack development सीख सकते हो उसके बाद बहुत सारे लोगों के मन में डाउट होता है कि sir हमारे पास college degree नहीं है तो हम job देने जाएंगे उनका criteria होता है कि engineering या फिर BCA या फिर MCA या फिर BTEC कुछ ना कुछ required होता है तो वहाँ पर हमारा नहीं होगा तो guys मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ मेरे personal opinion से मेरा personal experience है कि आज के time पर time बहुत change हो रहा है और वो वैसा time नहीं बचा है आज जो requirement है तो मैं knowledge वाले को ही prefer करूँगा और आज के time पर companies भी उन्हीं लोगों को prefer करें जिनके पास knowledge है तो अगर आपके पास degree नहीं है technical degree नहीं है even degree भी अगर आपके पास नहीं है तो भी अगर आपके पास skills है तो आपको job मिलेगी ये guaranteed है और मैं सेकडो बच्चों को आज तक train कर चुका हूँ और उनकी jobs लगवा चुका हूँ so I know this for sure मेरे पास ऐसे students आये हैं जो different different fields है जो even 12th pass है 12th के अंदर भी है वो भी place हो पाए है just because कि उनके पास skills है तो skills are the most important thing आपको अगर इस field में आगे बढ़ना है तो आपको एक ही चीज़ के बारे में सोचना होगा कि कैसे मैं skills को develop कर सकता हूँ और उस पे आपका पूरा focus होना चाहिए degree is secondary degree अगर आप करते हो तो ठीक है लेकिन अगर आपके पास degree नहीं भी है तो कोई issue नहीं है degree नहीं होने की वज़े से आपको कोई job नहीं देगा वो वाला जमाना चला गया आज का time में practical skills गेन करने का और अगर आपके पास skills है तो आप market में काम कर पाओगे अब यहाँ पर question आता है कि sir हमें full stack developer बनना है तो आपकी market में बहुत जादरा demand होने वाली है so I will highly recommend you to start with front end web development or how you can start you can start with by learning HTML and CSS और अगर आप deep में जानना चाहते हो कि कैसे आप आपको career start कर सकते हो in just 90 days तो link में आपको description मिलेगा I am having a free training 1 hour के training जहांपे में आपको exactly बताहूंगा how you can become a web developer in 90 days and how you can get a job so guys that's it for this video I hope इसे आपको help मिली होगी and finally मैं conclude करूँगा इस video को यही बोल कर कि आज के समय पे skills are the most important thing अगर आपके पास skills है तो आपके पास सब है अगर आपके पास skills नहीं है तो आपके पास कुछ ही नहीं है